Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए वर्तमान में भारत में कौन क्या है उसी से रिलेटेड current Affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं। दोस्तों, इस टॉपिक से 100% आने वाले एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसमें जो अभी हाल ही में भारत की नई कैबिनेट मिनिस्टर बनी है, उसके अलावा जितनी महत्वपूर्ण नियुक्तियां हुई दो हज़ार अठारह उन्नीस में, सभी इस वीडियो में हम देखेंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों, इस वीडियो को आप लास्ट तक देख लें। इस टॉपिक से हंड्रेड परसेंट तीन से चार क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो अगर आप इस पूरा वीडियो को ध्यान से देख लेंगे तो आपका पूरा रिवीजन हो जाएगा, पूरा याद कर लीजिए दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसी तरह की रेगुलर वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको ऐसी नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर करें, इस वीडियो को शेयर जरूर करें सभी मित्रों के साथ। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का हमारा ये बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक। देखिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन क्या है हमारा, सत्रहवीं लोकसभा के नए प्रोटेम स्पीकर कौन बने हैं? देखिए दोस्तों, जो नया प्रोटेम स्पीकर बनाया गया है वो किसको बनाया गया है? डॉक्टर वीरेंद्र कुमार को। देखिए दोस्तों, प्रोटेम स्पीकर क्या होता है? तो एक अस्थायी स्पीकर होता है जिसकी नियुक्ति सीमित समय तक सदन की कार्यवाही संचालित करने के लिए की जाती है। ओके फ्रेंड्स, और ये आपको बता दें कि स्थायी स्पीकर की नियुक्ति होने तक नवनिर्वाचित सांसदों को शपथ दिलवाने समेत सदन के अन्य कार्यों का भी संचालन करता है। ठीक है, तो दोस्तों ये डॉक्टर वीरेंद्र कुमार हैं, ये टीकमगढ़ से प्रतिनिधित्व करते हैं या मध्य प्रदेश के टीकमगढ़ से, तो ये आपको ये भी पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, किसे अंतरिम सीवीसी सतर्कता आयुक्त नियुक्त किया गया, यानी सेंट्रल विजिलेंस कमीशन में कमिश्नर नियुक्त किया गया है? तो अंतरिम जो सतर्कता आयुक्त नियुक्त किया गया दोस्तों शरद कुमार को। शरद कुमार को दोस्तों सीवीसी यानी सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर अंतरिम बनाया गया शरद कुमार को। तो फ्रेंड्स, तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अभी इनकी हाल ही में नियुक्ति हुई, इसलिए आपको ये जरूर पता होना चाहिए। इससे पहले कौन थे? के वी चौधरी थे। ठीक है, तो के वी चौधरी ने इनका कार्यकाल पूरा हो गया है। देखिए दोस्तों, जो केंद्रीय सतर्कता आयोग है इसका मुख्यालय कहाँ पे है? नई दिल्ली में है। इसकी स्थापना कब हुई थी सीवीसी की? तो फरवरी उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना की गई थी, नाइनटीन सिक्सटी फोर में। ओके, और एक शीर्ष शीर्ष जो सतर्कता संस्थान है, तो अंतरिम सीवीसी सतर्कता आयुक्त शरद कुमार को नियुक्त किया गया है। प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव जनरल सेक्रेटरी कौन बनेंगे, कौन बने रहेंगे? तो दोस्तों नृपेंद्र मिश्रा जो थे यही बने रहेंगे प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव जो हैं। ठीक है, तो ये बने रहेंगे Nripendra Mishra, most important question है। लगातार दूसरी बार तीस मई को प्रधानमंत्री पद की शपथ किसने ली है? तो देखिए तो आप सबको पता है मोदी जी दोबारा प्रधानमंत्री बने, तीस मई को उन्होंने शपथ ली है। ठीक है, नरेंद्र मोदी। अगला क्वेश्चन है, फिर से किसे राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर नियुक्त किया गया है? तो अगले पाँच वर्षों के लिए फिर से दोस्तों राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया अजीत डोभाल को, उनको कैबिनेट मंत्री का भी दर्जा दिया गया है। ठीक है, तो किसको नियुक्त किया नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोभाल जी को अगले पाँच वर्षों के लिए। वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, वीडियो में बने रहे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आने वाले सभी एग्जाम के लिए। देखिए अगला क्वेश्चन कर, कौन भारत की पहली पूर्णकालिक महिला वित्त मंत्री बनी है? तो भारत की पहली पूर्णकालिक पहली महिला वित्त मंत्री बनी निर्मला सीतारामन, ठीक है। फुल टाइम फाइनेंस मिनिस्टर कौन बनी है? निर्मला सीतारामन बनी है। ओके फ्रेंड्स, अगर आपको सारे क्वेश्चन आ रहे हैं तो आपको रिवीजन हो जाएगा, इसलिए आप पूरा क्वेश्चन देख ले, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वर्तमान में भारत के मुख्य सूचना आयुक्त कौन है? चीफ चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर कौन है? देखिए दोस्तों, वर्तमान में भारत के मुख्य सूचना आयुक्त हैं वो सुधीर भार्गव जी, ठीक है, सुधीर भार्गव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन आंध्र प्रदेश के नए चीफ मिनिस्टर बने हैं? तो आंध्र प्रदेश के दोस्तों नए चीफ मिनिस्टर बन गए हैं जगन मोहन रेड्डी, जगन मोहन रेड्डी, ठीक है। आंध्र प्रदेश के जो नए मुख्यमंत्री बने जगन मोहन रेड्डी, जरूर आपको पता होना चाहिए दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी हाल में जो चार राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए लोकसभा चुनाव के साथ साथ। अरुणाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? देखिए दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश के नए चीफ मिनिस्टर बने पेमा खांडू। कौन बने? पेमा खांडू बने अरुणाचल प्रदेश के नए सीएम। सिक्किम के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? देखिए तो सिक्किम के नए चीफ मिनिस्टर बने हैं प्रेम सिंह तमांग। इससे पहले कौन थे? पवन चामलिंग, जो कि भारत के किसी राज्य के सर्वाधिक समय तक कार्यकाल रहा है पवन कुमार चामलिंग का। तो सिक्किम के जो नए सीएम बन गए हैं प्रेम सिंह तमांग, प्रेम सिंह तमांग। ओडिशा के लगातार पांचवी बार मुख्यमंत्री कौन बने? तो ओडिशा के जो सीएम बने दोस्तों नवीन पटनायक, ठीक है, नवीन पटनायक। अगला क्वेश्चन है हमारा, किसे हाल ही में गोवा का मुख्यमंत्री बनाया गया है? तो गोवा का मुख्यमंत्री बनाया गया प्रमोद सावंत को। किसको? प्रमोद सावंत को दोस्तों गोवा का मुख्यमंत्री बनाया गया है। भारत के वर्तमान में विदेश सचिव फॉरेन सेक्रेटरी कौन है? विजय केशव गोखले दोस्तों वर्तमान में भारत के फॉरेन सेक्रेटरी। विदेश सचिव की बात करें तो वर्तमान में भारत के विदेश सचिव कौन है? विजय केशव गोखले। वर्तमान वित्त सचिव कौन है? तो देखिए दोस्तों वर्तमान में जो भारत के फाइनेंस सेक्रेटरी हैं सुभाष चंद्र गर्ग हैं, ठीक है, सुभाष चंद्र गर्ग, सुभाष चंद्र गर्ग। वर्तमान में भारत के राजस्व सचिव कौन है? दोस्तों वर्तमान में भारत के जो राजस्व सचिव हैं अजय भूषण पांडे, ठीक है, राजस्व सचिव कौन है? अजय भूषण पांडे। विदेश सचिव विजय केशव गोखले, वित्त सचिव सुभाष चंद्र गर्ग। ये सारे सचिव सेक्रेटरी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो रेवेन्यू सेक्रेटरी कौन है? अजय भूषण पांडे। सीबीआई यानी सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के निदेशक कौन है वर्तमान में? तो ये दोस्तों ऋषि कुमार शुक्ला, ठीक है, ऋषि कुमार शुक्ला जो दोस्तों वर्तमान में भारत के सीबीआई के निदेशक हैं, ऋषि कुमार शुक्ला। आईबी के प्रमुख कौन है? आईबी यानी इंटेलिजेंस ब्यूरो, आईबी के जो प्रमुख हैं राजीव जैन है, ठीक है। आईबी प्रमुख कौन है? आईबी के चीफ कौन है? राजीव जैन है।
एनआईए, एनआईए का फुल फॉर्म क्या होता है? National investigation agency. National investigation agency के महानिदेशक कौन है? वाईसी मोदी हैं। कौन है दोस्तों बनाए गए एनआईए के चीफ। सारे क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है, वीडियो को लास्ट तक देखते रहें। अभी लास्ट में मैं कैबिनेट मिनिस्टर्स की भी लिस्ट बताऊंगा। सीबीडीटी के नए अध्यक्ष चेयरमैन कौन है? सीबीडीटी के नए चेयरमैन कौन है? देखिए सीबीडीटी का फुल फॉर्म क्या होता है? सीबीडीटी का फुल फॉर्म होता है दोस्तों central board of direct taxes, taxes, ठीक है, central board of direct taxes. CBDT के नए चेयरमैन पीसी मोदी हैं। आईटीबीपी के महानिदेशक कौन है? आईटीबीपी, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Indo Tibetan border police. Indo Tibetan border police के महानिदेशक कौन है? सुरजीत देशवाल हैं, ठीक है। तो आईटीबीपी के चीफ जो हैं सुरजीत देशवाल। बीएसएफ यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, बीएसएफ के जो नए महानिदेशक हैं रजनीकांत मिश्रा, ठीक है, रजनीकांत मिश्रा जो है दोस्तों बीएसएफ के नए महानिदेशक हैं। अगला देख लेते हैं, आरपीएफ के निदेशक कौन है? आरपीएफ दोस्तों आरपीएफ के जो नए निदेशक बने अरुण कुमार, ठीक है। आरपीएफ, आरपीएफ फुल फॉर्म क्या होता है? तो आरपीएफ का फुल फॉर्म होता है दोस्तों रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स, ठीक है, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स। नेक्स्ट है सीआईएसएफ। सीआईएसएफ के निदेशक कौन है? सीआईएसएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, ठीक है, CISF central industrial security force. इसके जो नए निदेशक बने हैं राजेश रंजन, ठीक है, राजेश रंजन सीआईएसएफ के निदेशक हैं। नेक्स्ट है हमारा सीआरपीएफ के प्रमुख कौन है? सीआरपीएफ, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? Central reserve police force. CRPF के जो नए प्रमुख है दोस्तों राजीव राय भटनागर है वर्तमान में, ठीक है, वर्तमान में सीआरपीएफ प्रमुख कौन है? राजीव राय भटनागर। एसएसबी के नए महानिदेशक कौन है? दोस्तों एसएसबी के जो नए महानिदेशक हैं कुमार राजेश चंद्र जी हैं, ठीक, कुमार राजेश चंद्र। सशस्त्र सीमा बल, एसएसबी का फुल फॉर्म होता है सशस्त्र सीमा बल, इसके जो नए महानिदेशक हैं राजेश कुमार चंद्र हैं, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, वर्तमान में भारत के गृह मंत्री कौन है? तो वर्तमान में भारत के केंद्रीय गृह मंत्री हैं अमित शाह जी बनाए गए हैं, ठीक है, होम मिनिस्टर बनाए गए अमित शाह, इससे पहले राजनाथ सिंह थे। तो भारत के पहली बार कैबिनेट मिनिस्टर में शामिल किए गए अमित शाह, इससे पहले थे बीजेपी के अध्यक्ष थे। वर्तमान में भारत के रक्षा मंत्री कौन है? डिफेंस मिनिस्टर कौन है वर्तमान में? तो राजनाथ सिंह बनाया गया दोस्तों, इससे पहले निर्मला सीतारमन थी, जो कि निर्मला सीतारमन भारत की वित्त मंत्री बन गई हैं। भारत के नए विदेश मंत्री कौन बने हैं? ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो नए फॉरेन मिनिस्टर बने दोस्तों भारत के, वो बने एस जयशंकर, ठीक है, पूर्व विदेश सचिव थे ये, एस जयशंकर को बनाया गया है भारत का नया विदेश मंत्री बनाया गया, फॉरेन मिनिस्टर।
वर्तमान में भारत में केंद्रीय मंत्री कौन है? सॉरी, वर्तमान में भारत के केंद्रीय कृषि मंत्री कौन है? तो केंद्रीय कृषि मंत्री है दोस्तों वो नरेंद्र तोमर, ठीक है, नरेंद्र सिंह तोमर जो है भारत के वर्तमान में, ठीक है, minister of agriculture, agriculture minister Narendra Singh Tomar कृषि मंत्री। भारत के नए मानव संसाधन विकास मंत्री यानी HRD minister, human resource development minister जो है, शिक्षा मंत्री भी, शिक्षा विभाग भी इसी के अंतर्गत आता है, तो रमेश पोखरियाल निशंक जो है वर्तमान भारत के एचआरडी मिनिस्टर हैं। वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सुनील अरोड़ा जी हैं, सुनील अरोड़ा। देखिए क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, भारत के नए नौसेना प्रमुख कौन बने हैं? करमवीर सिंह बने दोस्तों भारत के नए नौसेना प्रमुख, ठीक है, करमवीर सिंह। इससे पहले तो सुनील लांबा तो रिटायर्ड हो गए हैं, तो भारत के जो नए नौसेना प्रमुख बने करमवीर सिंह बने दोस्तों। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, देश के पहले लोकपाल कौन बने हैं? देखिए तो देश के जो पहले लोकपाल बने हैं जस्टिस पी सी घोष, पिनाकी चंद्र घोष जो है भारत के पहले लोकपाल बने हैं। वर्तमान में भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है? रंजन गोगोई जी, ठीक है, रंजन गोगोई वर्तमान में भारत के मुख्य न्यायाधीश हैं। आरबीआई के वर्तमान गवर्नर कौन है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो वर्तमान गवर्नर दोस्तों वह शक्तिकांत दास जी, ठीक है, शक्तिकांत दास। इसरो के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? Indian space research organisation, ISRO का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसका फुल, इसके जो अध्यक्ष है वर्तमान के सिवान है। यूपीएससी यानी यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? अरविंद सक्सेना जी हैं, ठीक है। तो ये तो दोस्तों वर्तमान में भारत में कौन क्या से रिलेटेड महत्वपूर्ण लिस्ट। अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। इस वीडियो को पीडीएफ फाइल के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे मैं आपको इसकी पीडीएफ सेंड कर दूंगा। चलिए वीडियो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो का सलाह कमेंट बॉक्स जरूर बताएं दोस्तों। Thanks a lot for watching. जय हिंद, जय भारत।